दोस्तों, आज हम बात करेंगे पानी से जुड़े कुछ रोचक तथ्य के बारे में, जिन्हें जानकर आप हैरान हो जाएँगे। नंबर वन, हमारी पृथ्वी का तीन चौथाई भाग पानी से ढका है, परंतु क्या आप जानते हैं इस जल का निन्यानवे परसेंट पानी पीने योग्य नहीं है और पीने योग्य पानी मात्र पृथ्वी पर एक परसेंट ही है। नंबर दो, वैज्ञानिकों द्वारा पानी को यूनिवर्सल सॉल्वेंट भी कहा जाता है, क्योंकि पानी में अधिकांश पदार्थों को घोला जा सकता है। नंबर थ्री, विश्व का 90 परसेंट ताज़ा पानी अंटार्कटिका में पाया जाता है। नंबर फोर, क्या आप जानते हैं ज़्यादा पानी पीने से आपको नशा भी हो सकता है? उदाहरण के तौर पर ज़्यादा पानी पीने से हमारा मस्तिष्क असंतुलित हो जाता है और हम नशे जैसा अनुभव करते हैं। नंबर फाइव, जल को जब जमाया जाता है तो यह अपने घनत्व का 9 प्रतिशत तक फैल जाता है। नंबर सिक्स, आपको जानकर हैरानी होगी कि दुनिया का 20 परसेंट साफ जल मात्र एक झील समेटे हुए है, जिनका नाम बैकाल झील है और यह झील रूस में स्थित है। नंबर सेवन, अगर आप पानी को गर्म करके बर्फ जमाते हैं तो यह ठंडे पानी के बजाय जल्दी जम जाएगी। नंबर एट, क्या आप जानते हैं हम अपने घरों में सर्वाधिक पानी का उपयोग बाथरूम में करते हैं। उदाहरण के तौर पर एक बार फ्लश करने पर छः लीटर पानी हम बहा देते हैं। नंबर नाइन, पानी को वैज्ञानिकों ने तीन भागों में बांटा है, जिसके तहत यह हमें तरल, ठोस और गैस के रूप में मिलता है। नंबर टेन, जानवरों में हाथी एकमात्र ऐसा जानवर है जो पाँच किलोमीटर दूर से पानी का पता लगा सकता है। इनके अंदर एक ऐसा गुण होता है। नंबर ट्वेल्व, एक रोचक तथ्य यह भी है कि पृथ्वी पर पाए जाने वाली नदियों नालों से अधिक पानी तो हमारे वातावरण में फैला हुआ है। नंबर इलेवन, पृथ्वी पर महासागरों में सबसे अधिक जल प्रशांत महासागर में समाया हुआ है। नंबर थर्टीन, क्या आप जानते हैं एक स्वस्थ इंसान का सत्तर परसेंट शरीर जल से बना होता है। नंबर फोर्टीन, पृथ्वी पर कुछ ऐसे भी जीव पाए जाते हैं जिनमें पंचानवे परसेंट तक जल भरा होता है। उदाहरण के तौर पर जेलीफिश एक ऐसी ही जीव है। नंबर फिफ्टीन, आपको जानकर हैरानी होगी चीन के सत्तर करोड़ से अधिक लोग गंदा पानी पीने को मजबूर हैं। नंबर सिक्सटीन, इंसानों के मस्तिष्क का सत्तर परसेंट हिस्सा जल से बना होता है। नंबर सेवनटीन, जहां शुद्ध जल हमारे जीवन के लिए अत्यंत जरूरी है, वहीं अशुद्ध जल हमें तरह-तरह की बीमारियों में धकेल देता है। उदाहरण के तौर पर हैजा और पेट संबंधी 90 परसेंट रोग जल के दूषित होने के कारण होते हैं। नंबर 18, आपको जानकर हैरानी होगी अगर इंसान के शरीर में 10 परसेंट पानी की कमी हो जाए तो उसकी मृत्यु तक हो सकती है। नंबर 19, क्या आप जानते हैं इंसान भोजन के बिना कई महीनों तक जीवित रह सकता है, परंतु जल के बिना इंसान का जीना एक हफ्ते के लिए भी संभव नहीं है। नंबर 20, इंसानों के खून का तिरासी प्रतिशत हिस्सा जल से बना होता है, ये भी आप नहीं जानते होंगे। नंबर ट्वेंटी वन, अफ्रीका में इस समय जल की भारी किल्लत है। उदाहरण के तौर पर अफ्रीका के गांव में लोगों को पानी लेने के लिए लगभग 10 किलोमीटर दूर तक जाना पड़ता है। नंबर 22, आपको जानकर हैरानी होगी, इस समय पृथ्वी पर लगभग 200 करोड़ लोग दूषित पानी पीकर अपना जीवन जी रहे हैं। नंबर 23, जल ही जीवन है, ये कथन शत प्रतिशत सत्य है। हमें अपने आने वाली पीढ़ियों के लिए जल को सुरक्षित करना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि इस समय विश्व में जल का भारी संकट छाया हुआ है। उदाहरण के तौर पर अब तक जल को लेकर भिन्न-भिन्न देशों में दो सौ पैंसठ लड़ाइयाँ लड़ी जा चुकी हैं। दोस्तों, इसलिए मेरा भी निवेदन है कि जल को जरूर संचयन करके रखिए, जल को बचा के रखिए, जल बिना मतलब का बहाइए मत, नहीं तो आने वाले समय में आपके जीवन में भी जल के लिए कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा। जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।